दोस्तों, क्या आपको पता है Dung Beetle एक ऐसा इंसेक्ट है जो कि एनिमल वेस्ट और गोबर में रहना पसंद करते हैं। ये डंग इसी गोबर को भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं और इसी में अंडे देते हैं और बच्चे को बड़े करते हैं। लेकिन यहाँ पे एक सवाल ये उठता है कि कैसे Dung Beetle जानवर के निकले जाए वेस्ट में कैसे जीवित रह पाते हैं, जानेंगे इस सारे सवालों के जवाब वीडियो के आखिर तक। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं Dung Beetle की लाइफ साइकिल के बारे में, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि इस पृथ्वी पर हर साल जानवर की निकाले जाए billions of ton animal waste निकाला जाता है। एक अनुमान के मुताबिक एनिमल के किंगडम के द्वारा उतना ही वेस्ट प्रदान किया जाता है जो कि बैक्टीरिया फल की मैच करा जा सकता है, जो कि एक काफी बड़ा अमाउंट है। दोस्तों, आप अभी ये सोच रहे होंगे कि ये डंग डिकम्पोज होकर एक मिनिमल के रूप में ग्रीन प्लांट को बूस्ट प्लस के काम करते हैं, जो कि बिल्कुल ठीक है, जो कि डिकम्पोज होकर गोबर और animal waste nitrogen, potassium, phosphorus एक बहुत ही अच्छा स्रोत होते हैं, जो कि स्वाद में मौजूद न्यूट्रिएंट्स के बूस्ट करने के साथ साथ वार्डिंग वाटर को कैपेसिटी बढ़ा देते हैं। लेकिन आपको बता दें कि एनिमल वेस्ट को डिकम्पोज होने के लिए कुछ महीनों से लेकर कुछ सालों भी लग जाते हैं, जो कि ये एक बहुत ही लंबा प्रोसेस होते हैं। जबकि वही दूसरी तरफ इन जानवर के जानवर के द्वारा भारी तादाद में मॉल वेस्ट को निकाला जाता है और वही से काम शुरू होते हैं एक Dung Beetle का। दोस्तों, Dung Beetle के पास कमाल के सूंघने का क्षमता होते हैं, वही आसपास गोबर किया जाने वाले मल को कई किलोमीटर दूर से पता लगा सकते हैं और वही गोबर का पता लगाने के बाद इन गोबर को इस्तेमाल अपने भोजन के रूप में करते हैं और यही से स्टार्ट होते हैं Dung Beetle की लाइफ साइकिल की। लेकिन आगे बढ़ने से पहले बता दूं, इस चैनल में आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जैसे कि इसी तरह वीडियो सबसे पहले आप सब पहुंचा करे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस प्रक्रिया में सबसे पहले नर और मादा की मिलन की प्रक्रिया होते हैं, जो कि एक से दो मिनट का समय भी लग जाते हैं और यही मिलन के प्रक्रिया के बाद एक सुरक्षित स्थान को ढूंढ लेते हैं ताकि यह गोबर की मल में जाके अंडे देते हैं, ताकि ये अंडे से निकले हुए लार्वा को भोजन ठीक समय पर मिलता रहे। दोस्तों, आपको बता दें कि आज इस पृथ्वी पर Dung Beetle की छह हजार से भी ज्यादा प्रजाति पाए जाते हैं, जो कि मुख्य तरह से तीन तरह के होते हैं, जो कि रुएलर, ट्वेलर एंड ड्वेलर्स। जो कि रुएलर साइज में सबसे बड़े होते हैं, लगभग डेढ़ इंच का होते हैं, जो कि इनका काम है गोबर को छोटे छोटे बॉल बनाकर मिट्टी में सिम्बर बनाकर स्टोर करके रखते हैं। वही टनलर जानवर के दिए गए गोबर के ठीक नीचे टनलर बना के नीचे छोटे छोटे बॉल बनाकर रख देते हैं, जो कि गोबर की टुकड़ा को स्टोर करके रख देते हैं, जो कि इनका गड्ढा तीन फीट तक नीचे होते हैं और ये देखने में नीचे की तरफ एक कॉलोनी की तरह लगते हैं। जो कि ड्वेलर डायरेक्ट गोबर में रहना पसंद करते हैं, जो गोबर को खाते हैं और इन्हीं गोबर में अंडे देते हैं। दोस्तों, एक सवाल यही उठते हैं कि Dung Beetle एक गोबर को कैसे खाते हैं और उसी में सर्वाइव कैसे कर लेते हैं। तो चलिए इस पीछे की तथ्य जान लेते हैं। दरअसल जानवर अपने किए गए मल को 50 से 70% ही मल को हजम कर पाते हैं, बाकी के 30 से 50% उनके द्वारा गोबर के साथ वेस्ट की तरह निकल जाते हैं। Dung Beetle वही से 30 से 50% मल को खा के हजम कर लेते हैं। दोस्तों, आपको यहाँ पे एक बात बताना चाहूंगा कि एनिमल के द्वारा कंप्लीट डाइजेस्ट कंप्लीट डाइजेस्ट ना होने के अहम भूमिका निभाते हैं, जबकि गाय, भैंस, जिराफ, हिरनी शाकाहारी जीव भोजन को ग्रहण कर लेते हैं, तब भी ये भोजन के रूप में पेड़ों को बीज को भी खा लेते हैं। लेकिन इनके बॉडी में कंप्लीट डाइजेस्ट ना होने के कारण ये बीज बिना डैमेज हुए बाहर निकल आते हैं। जिस तरह के वही एक पेड़ों के बीज एक स्थान से दूसरे स्थान को पहुंचकर पेड़ बन जाते हैं और इन बीजों से नया पेड़ जन्म होते हैं और इसी तरह जंगल के विस्तार होते हैं। और वही दूसरी तरफ बाकी के Dung Beetle वेस्ट को खाकर बाकी कंपोजिशन को बहुत ही फास्ट कर देते हैं। दोस्तों, Dung Beetle के जब विभिन्न प्रकार के प्रजाति इस गोबर को स्टोर करने का प्रक्रिया समाप्त हो जाते हैं, अपने बने हुए बॉल्स में एक एक अंडे दे देती है। इस बॉल में अंडे से बच्चे निकालने के लिए एक दिन से दो दिन का समय भी लग जाते हैं और अंडे से बच्चा निकालने के बाद धीरे धीरे गोबर खाना शुरू कर देते हैं और धीरे धीरे बड़े होने लग जाते हैं और इसी तरह एक व्यस्त होने की प्रक्रिया में लगे रहते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि एक रोलर और टनलर और Dung Beetle Life Cycle के प्रक्रिया में आगे बढ़ाने के दौरान अनजाने में एनिमल के डंग को प्लांट के ज्यादा होने के काम भी करते हैं, जहां लार्वा के द्वारा काफी तेजी से खाकर डिकम्पोज कर दिया जाता है, जिसके बाद पैरों की बहुत ही ज्यादा उगने लग जाते हैं। दोस्तों, लार्वा बॉल कर खाकर एक से डेढ़ इंच तक बड़े हो जाते हैं और तो और इनके पास तीन जोड़ी पैर भी होते हैं। वही इसका शरीर सी शेप का होते हैं। लार्वा स्टेज में ये Dung Beetle बाईस दिन रहने के बाद लाइफ चरण के तीसरे स्टेज में चले जाते हैं, जिसका नाम है पूपा बोलते हैं। Dung Beetle pupa stage में दस से बारह दिन तक रहते हैं, जिस दौरान इसके शरीर का विभिन्न अंग को विकास होने लग जाते हैं, जैसे कि आंख, पैर, एंटीनास, और यही से शरीर का विभिन्न अंग को विकास होने लग जाते हैं और वहीं पे पूपा की खोल को तोड़कर एक Dung Beetle बाहर आते हैं। दोस्तों, आपको बताते हैं कि Dung Beetle एक कॉलोनी या अपने परिवार के साथ ही रहना पसंद करते हैं और अपने विभिन्न प्रजाति के आधार पर एक से तीन सालों के तक जीवित रहते हैं। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ क्या कि आपको इस वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करना। Thank you for watching. मिलते हैं अगली वीडियो पे।